प्रधान मंत्री नरींद्र मोदी ने 2024 लोकसवाच चनावों से पहले बड़ा दाउं चला है पियम मोदी ने भुबाल में एक कारेक्रम को संबोधित करते हुए समान नाजिक सहिंता यानि कि UCC को देश के लिए जरूरी बताया पियम मोदी के इस बियान पर सियासी और धार्मिक बहस चुड़ गई है जहां कांगरस समेत तमाम विपक्षी दल पियम मोदी पर राचनितिक लाव के लिए UCC का इस्तिमाल करने का आरोप लगा रहे हैं वही दूसरी और इससे पहले लाव कमीशन ने भी धार्मिक संगटनों और जनता से 15 जुलाई तक UCC पर राय मागी है ऐसे में धार्मिक संगटन भी UCC के पक्ष, विपक्ष में अपनी प्रतिक्रियाएं दे रही है UCC को लेकर सभी धर्मों के लोगों में भी इस बात की चर्चा शुरू हो गई है कि उनके नीची कानूनों पर इसका क्या असर पड़ेगा Uniform Civil Code यानि कि UCC का मतलब है भारत में रहने वाले हर नागरी के लिए एक समान कानून होना चाहे वे किसी भी धर्म या जाती का क्यों न हो यानि हर धर्म जाती लिंक के लिए एक जसा कानून अगर Civil Code लागू होता है तो विवा, तलाग, बच्चा गोत लेना और समपत्ती के बटवारे जैसे विश्यों में भी सभी नागरीकों के लिए एक जैसे नियम होंगे समान नागरिक सहिंता भारत के सविधान के अनुचे 44 का हिस्सा है सविधान में इसे नीति निदेशक तत्व में शामिल किया गया है सविधान के अनुच्छे 45 में कहा गया है कि सभी नागरिकों के लिए समान नागरिक सहिंता लागू करना सरकार का दायतव है. भारत में अलग अलग धर्मों के अपने-अपने कानून है. जैसे हिंदूों के लिए हिंदू-परस्नल लोड, मुस्लिमों के लिए मुस्लिम पर्सनल लॉग ऐसे में UCC का उतेश्य इन व्यक्तिकत कानूनों को खतम करके एक समान्य कानून को लाना है आये जानते हैं कि UCC अगर लागो होता है तो किस धरन पर क्या पड़ भाग पड़ेगा अगर UCC आता है तो हिंदु विवाधिनियम 1905, हिंदु उत्र अधिकार दिनियम 1956 जैसे माजूता कानूनों को शंशूदित करना होगा उधारन के लिए हिंदु विवाधिनियम की धारा 2 के section 2 कहते है कि इसके प्रविधान अनुसूचित जंजातियों पर लागो नहीं होगे कानून की धारा 5 का section 5 और 7 में कहा गया है कि प्रथकत प्रथाएं प्रवधानों पर हावी नहींगे लेकिन UCC आने के बाद इनकी ठूट नहीं मिलेगी Muslim Personal Shariat Application Act 1937 में कहा गया है कि शरीयत या इसलामी कानून के तहर शादी, तलाग और भरन पोशन लागो होगा लेकिन अगर UCC आता है तो शरीयत कानून के तहर तैय विवाध के नियुन्तम उम्र बदल जाएगे और बहु विवाध जैसे प्रथाएं खतम हो जाएंगे सिक्खों के शादी संबंदित कानून 1909 के आनांद विवाध नियम की अंतरगत आते हैं हालनकि इसमें तलाक को कोई प्रवधान नहीं है एसे में तलाक के लिए उन पर हिंदू विवाध नियम लागू होता है लेकिन अगर UCC आता है तो एक समाने कानून सभी समुदायों पर लागू होने की समभापना है ऐसे में अनंद विवा अधिनियम भी खतम हो सकता है पारसी विवा और तलाक अधिनियम 1936 में प्राप्ठान है कि जो भी महिला किसी अन्य धरम के वेक्ति से शादी करती है तो वे पारसी रिती रिवाजों और रिती रिवाजों के सभी अधिकार खो देगी लेकिन UCC आने पर ये प्राप्ठान समाप्थ हो जाएगा इसके इलावा पारसी धरम में गोद ले हुई बेटियों को अधिकार नहीं दिये जाते जबकि गोद लिया गया बेटा सिरफ पिता का अंतिम सिंसकार कर सकता है अगर UCC पेश किया जाता है तो सभी धरमों के लिए संग्रक्षक्ता और हिरासत कानून समानने हो जाएगे और ये खतम हो जाएगा UCC आने से विरासत, गोद लेने और उत्राथिकार संबंदित व्यक्तेगत कानून प्रभावित होंगे इसाई तलाग अधिनियम 1869 की धारा 10A1 के तहर आपसी जहमती से तलाग के लिए आवेदन देने से पहले पति-पत्नी को कम से कम दो साल तक अलग रहना अनिवार है लेकिन UCC आने के बाद ये खतम हो जाएगा इतना ही नहीं 1925 का उत्राधिकारे धिनियम इसाई माताओं को उनके मृत बच्चों की संपत्ति में कोई अधिकार नहीं देता है ऐसी सारी संपत्ति पिता को विरास्त में मिलती है UCC आने पर ये प्रावधान भी खतम हो जाएगा आदिवासी समाज परंपराओं प्रथाओं के अधार पर चलता है ऐसे में UCC आने से उनके सभी प्रथगत कानूर खतम हो जाएगे C&T यानि के छोटा नागपूर Tenancy Act, संथाल परगिना Tenancy Act, SPT Act, PESA Act के तहएद आदिवासियों को जार्खन में जमीन को लेकर विशेश अधिकार है UCC के लागो होने से ये सभी अधिकार खतम हो जाएगे UCC के लागो होने से पूरे देश में विवाह, तलावक, विभाजन, गोद लेने, विरासत और उत्राधिकार एक समान हो जाएगा ऐसे में महिलाओं को संपत्ति का समान अधिकार मिल जाएगा ऐसे में अगर कोई गयर अधिवासी, एक अधिवासी महिला से शादी करता है तो उसकी अगली पीडी की महिला को जमीन का अधिकार मिलेगा इसे तरह की तमाम जानकारी के लिए जुड़े रगी अर्थप्रकाश टीवी के साथ शुक्रिया